Hello everyone, welcome to NAMDEV ACADEMY YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Ancient History के बारे में बात करेंगे, यानी कि जो प्राचीन इतिहास है इसका हमने टॉपिक लिया है सिंधु घाटी सभ्यता, जिसकी यहाँ पे बात करेंगे। और देखिए इसमें हमने रखे हैं टोटल 25 क्वेश्चन रखे हैं और ये जो 25 क्वेश्चन है ना एमसीक्यू के फॉर्म में लिए हैं, जो कि हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, वही ये क्वेश्चन हैं। और देखिए इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, जो ये 25 क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और गाइस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन मिस ना हो पाए, क्योंकि देखो हर क्वेश्चन को अच्छे से एक्स्ट्रा डिटेल्स के साथ एक्सप्लेन यहाँ पे किया जाएगा। तो बिना देर के स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं यहाँ पे किस टाइप के हमने क्वेश्चन लिए हैं। तो देखिए यहाँ पे जो सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है वो है कि जो सिंधु घाटी सभ्यता है इसके शहरों की जो गलियां थी वो कैसी थी, यहाँ पे ये हमें बताना है। तो देखो सिंधु घाटी सभ्यता की बात करें तो इसके शहरों की जो गलियां थी वो थी चौड़ी और सीधी। तो गाइस यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो ए हमारा एकदम सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अब देखो यहाँ पे जो सिंधु घाटी सभ्यता की बात करें तो इसकी जो यहाँ की जो सड़कें होती थी ना वो भाई पूर्व से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण की ओर जाती थी। कैसे जाती थी? पूर्व से पश्चिम और जो उत्तर से दक्षिण की ओर जाते हुए एक दूसरे को समकोण पे इस तरह से काटती थी। ठीक है, अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। और यहाँ पे जो अगला हमने क्वेश्चन लिया है वो लिया है कि हड़प्पा और जो मोहनजोदड़ो है इसके खंडर निम्नांकित में से किस नदी के तट पर पाए जाते हैं। ठीक है, ये हमें बताना है। तो देखिए यहाँ पे हड़प्पा की बात करें तो हड़प्पा के जो खंडर हैं वो रावी नदी पे पाए जाते हैं। कहाँ पे पाए जाते हैं? रावी नदी पे। और जो मोहनजोदड़ो की बात करें तो जो मोहनजोदड़ो है इसके जो खंडर पाए जाते हैं वो पाए जाते हैं सिंधु नदी पे पाए जाते हैं। किस पे पाए जाते हैं? सिंधु नदी पे। तो यहाँ पे हमने देखा कि हड़प्पा के तो रावी नदी पे और जो मोहनजोदड़ो है इसके पाए जाते हैं सिंधु नदी पे। तो गाइस आप ऑप्शंस में से देखिए यहाँ पे सिंधु नदी तो नहीं दे रखा है, तो यहाँ पे रावी नदी दे रखा है। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है ए हो जाएगा रावी नदी। लेकिन ध्यान दीजिएगा रावी नदी पे हड़प्पा के पाए जाते हैं, किसके? हड़प्पा के खंडर पाए जाते हैं, मोहनजोदड़ो के नहीं, क्योंकि मोहनजोदड़ो के पाए जाते हैं सिंधु नदी पे। ठीक है, अगला देख लेते हैं यहाँ पे जो नेक्स्ट हमने क्वेश्चन लिया है वो लिया है कि जो सिंधु घाटी सभ्यता है इसकी जो लिपि थी वो कौन सी थी, ये हमें बताना है। तो सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि हमें बतानी है कि कौन सी है। तो सिंधु घाटी सभ्यता की बात करें तो इसकी जो लिपि है वो है अज्ञात लिपि। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो सी हमारा एकदम सही उत्तर हो जाएगा। और देखिए इस लिपि की बात करें तो जो सिंधु लिपि है इसमें लगभग चौसठ मूल चिन्ह है। कितने हैं? चौसठ मूल चिन्ह है। और इसमें जो मतलब कि 250 से लेकर और 400 तक अक्षर है इसमें। ठीक है, और जो ये लिपि है इसकी अगर हम बात करें तो जो सेलखड़ी की आयताकार मोहर है और जो तांबे की जो गुटिका है उन पर ये मिलती है। और जो ये लिपि की बात करें, जो ये लिपि है ना, ये चित्रात्मक लिपि है जिसको अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है, ठीक है। अगला देखिए गाइस, यहाँ पे अगला हमने क्वेश्चन जो लिया है वो लिया है कि बिना दुर्ग का एकमात्र सिंधु सिंधु नगर है, ये कौन सा था? तो देखो बिना नगर का, बिना दुर्ग का, सॉरी, तो बिना दुर्ग का जो एकमात्र सिंधु नगर हमें बताना है कि कौन सा था। तो देखिए बिना न, बिना दुर्ग का जो एकमात्र सिंधु नगर था वो था चन्हूदड़ो। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो डी हमारा एकदम राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो अगर हम बात करते हैं चन्हूदड़ो की, अगर हम बात करें तो जो चन्हूदड़ो है ना, ये सिंधु नदी के बाएं तट पर बसा हुआ है। कौन से? जो सिंधु नदी है उसके बाएं तट पर बसा हुआ है चन्हूदड़ो। और जो चन्हूदड़ो है ये बड़ी मात्रा में यहाँ से जो प्रसाधन सामग्री भी मिली थी। और जो ये एक औद्योगिक नगर है, कौन सा? चन्हूदड़ो है औद्योगिक नगर था, जहाँ पे जो मैके हैं इन्होंने मनके का, मनके बनाने का कारखाना ढूंढा था। किसने ढूंढा था? मैके ने ढूंढा था। किसका? मनके बनाने का कारखाना, ठीक है। अब देखिए अगला देख लेते हैं क्वेश्चन। यहाँ पे जो नेक्स्ट हमने क्वेश्चन लिया है वो लिया है कि मोहनजोदाड़ो में सबसे बड़ा भवन है ये कौन सा है? तो देखो मोहनजोदड़ो की अगर हम बात करें तो इसमें जो सबसे बड़ा भवन है वो है जो ये धान्य धान्यागार है वो है। तो यहाँ पे आंसर है ये हो जाएगा धान्यागार, यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा कि जो धान्यागार है वो मोहनजोदड़ो का सबसे बड़ा भवन है। अब ये तो हमने देख लिया सबसे बड़ा भवन है, लेकिन हमें पता होना चाहिए कि भाई ये कितना लंबा है कितना चौड़ा है। तो देखो धान्यागार की अगर हम बात करें तो 45.71 मीटर तो ये लंबा है, ठीक है, और 15.23 यानी कि 15.23 मीटर ये चौड़ा है। ये चीज हमने देख ली है, तो आंसर हम देख चुके हैं, बी हमारा आंसर है। अब यहाँ पे एक और चीज हम देख लेते हैं, जो विशाल स्नानागार है इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो गाइस अगर विशाल स्नानागार की मैं बात करूं तो उत्तर से लेकर और दक्षिण की ओर जो इसकी लंबाई है ना वो है 11.88 मीटर, ठीक है। और जो पूर्व से और पश्चिम की ओर इसकी जो चौड़ाई है वो है 7.01 मीटर, ठीक है। ये चीज हमने यहाँ पे देख ली है। अब फटाफट देखते हैं अगला क्वेश्चन। और देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन विशाल स्नानागार से रिलेटेड ही दे दिया है यहाँ पे। तो क्वेश्चन पूछा है कि जो विशाल स्नानागार जिसे ग्रेट बाथ भी कहा जाता है तो ये कहाँ मिला था, ये हमें बताना है। तो गाइस ये मिला था मोहनजोदड़ो में। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। और इसकी लंबाई और चौड़ाई की बात करें तो ये हमने ऊपर के क्वेश्चन में ऑलरेडी डिस्कस कर ली है, ठीक है।
अगला देखिए यहाँ पे, अगला जो मैंने क्वेश्चन लिया है वो लिया है कि सिंधु घाटी के लोग हैं उनकी एक महत्वपूर्ण रचना निम्नलिखित में से किसकी मूर्ति थी, ये हमें बता रहा है। तो सिंधु सिंधु घाटी के लोगों की बात करें तो इनकी एक महत्वपूर्ण रचना है वो नृत्य करती हुई बालिका की मूर्ति थी। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो बी हमारा एकदम सही आंसर हो जाएगा। और जो ये नृत्य करती हुई बालिका की मूर्ति की अगर हम बात करें तो ये किससे बनी हुई थी, तो गाइस ये बनी हुई है जो कांसा है, कांसे से बनी हुई है ये, ठीक है। और जो ये ये मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई, तो ये हुई मोहनजोदड़ो है, वहां से ये प्राप्त हुई, ठीक है। अगला देख लेते हैं यहाँ पे क्वेश्चन। और जो नेक्स्ट हमने यहाँ पे क्वेश्चन लिया है वो लिया है कि जो देवी माता है इसकी पूजा किससे संबंधित थी, ये हमें बताना है। तो अगर देवी माता की बात करें तो इसकी जो पूजा है वो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित थी। किससे? सिंधु घाटी सभ्यता से। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो सी हमारा एकदम राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट देखिए, अगला यहाँ पे जो मैंने क्वेश्चन लिया है वो लिया है कि सिंधु घाटी सभ्यता का पतन, पतन को कहा जाता है बंदरगाह, ये कौन सा है कि, या फिर यूं कहें कि भाई सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह कौन सा है, तो सिंधु घाटी सभ्यता की बात करें तो इसका जो बंदरगाह है वो है लोथल। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो बी हमारा एकदम राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अब गाइस थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं लोथल के बारे में बात कर लेते हैं। देखो लोथल का आपको पता होना चाहिए कि लोथल है ये कहाँ पे पड़ता है। तो लोथल की बात करें तो ये गुजरात में पड़ता है और गुजरात में भी जो अहमदाबाद है, अहमदाबाद जिला है, उसमें एक सरगवल नाम का गांव है, उसके समीप ये स्थित है। और यहाँ पे अगर हम बात करें इस लोथल की तो ये कौन सी नदी के किनारे स्थित है, तो ये भोगवा नदी के किनारे है, ठीक है। और देख लेते हैं लोथल के बारे में। और लोथल की यहाँ बात करते हैं तो लोथल में क्या है भाई, अलग अलग टीले नहीं है, यहाँ पे जो पूरी की पूरी बस्ती है ना वो एक दीवार में घिरी हुई है। जैसे ये पूरी एक दीवार है और इसी के अंदर पूरी बस्ती घिरी हुई है इस तरह से, ठीक है। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन। और यहाँ पे जो हमने अगला क्वेश्चन लिया है वो लिया है कि लोथल नामक स्थान पर निम्नोक्त सभ्यताओं में से किसका झांझी मालघाट था, ये हमें बताना है। तो देखो यहाँ पे जो लोथल नामक स्थान की बात करें तो लोथल नामक स्थान पर जो सिंधु घाटी सभ्यता है ना इसका झांझी मालघाट था। तो यहाँ सिंधु घाटी हमारा आंसर हो जाएगा, यानी कि ए हमारा इसका सही जवाब हो जाएगा। अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। और यहाँ पे जो अगला क्वेश्चन हमने लिया है कि भाई सिंधु अर्थव्यवस्था की जो ताकत है वो क्या थी। तो गाइस मैं बात करूं अगर सिंधु अर्थव्यवस्था की, तो जो सिंधु सभ्यता के जो लोग थे उनकी जो आर्थिक आधार था, आर्थिक आधार जो कृषि और जो पशुपालन है वो इनका आर्थिक आधार था। किसका? सिंधु सभ्यता के लोगों का। अब देखो सिंधु सभ्यता के लोगों का आर्थिक आधार है वो कृषि और पशुपालन था, तो इसलिए यहाँ पे हमारा आंसर है वो ए हमारा सही आंसर हो जाएगा, कृषि यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे हमने आंसर तो हमने देख लिया, ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। और कृषि की बात करें तो कृषि में भी जो सिंधु सभ्यता के जो लोग थे ना, इन्होंने सबसे पहले कपास उगाया था। क्या उगाया था? क्योंकि क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि भाई सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों ने सबसे पहले जो उत्पादन किया वो किसका किया? तो हमारा आंसर हो जाएगा कपास का। और कपास के अलावा मतलब कि जौ हो गए, गेहूं हो गए, चावल, इनका भी उत्पादन ये करते थे, बट सबसे पहले किया कपास का और सबसे ज्यादा जो उत्पादन किया जाता था वो कपास का किया जाता था, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन, और यहाँ पे हमने अगला क्वेश्चन लिया है कि सिंधु सभ्यता के टेराकोटा में से जो निम्नलिखित में से कौन सा पालतू जानवर है जो विद्यमान नहीं है। तो देखो सिंधु सभ्यता के टेराकोटा की बात करें तो इसमें भैंस, भेड़ और सुअर ये तो विद्यमान है, लेकिन जो ये गाय है ना ये विद्यमान नहीं है। तो यहाँ पे हमारा आंसर है वो सी हमारा यहाँ पे एकदम सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे जो हमने लिया है वो लिया है कि सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन है ये किस प्रदेश में स्थित है, ये हमें बताना है। तो सिंधु घाटी में स्थित जो कालीबंगन की बात करें तो ये राजस्थान में पड़ता है और राजस्थान में भी गाइस राजस्थान में जो हनुमानगढ़ जिला है उसमें ये पड़ता है। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो ए हमारा यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन लिया है कि निम्नलिखित में से आ, किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल हड़प्पा काल है इसकी जो मोहर है उनका निर्माण करने के लिए मुख्य रूप से लिया गया। तो हड़प्पा काल की जो मुद्रा है या फिर कहें मोहर है इनका निर्माण करने के लिए जो मुख्य रूप से उपयोग किया गया वो किया गया सेल खड़ी का। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो ए हमारा एकदम राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे हमसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि हड़प्पा सभ्यता है ये किस युग की थी। तो गाइस हड़प्पा सभ्यता की बात करें तो ये पता है कि भाई कांस्य युग है इसकी थी। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो ए हमारा सही आंसर हो जाएगा कांस्य युग, ठीक है। अगला देखिए, अगला यहाँ पे क्वेश्चन लिया है कि हड़प्पा सभ्यता के जो निवासी थे वो भाई ग्रामीण थे, शहरी थे या किस टाइप के थे, ये हमें बताना है। तो हड़प्पा सभ्यता की बात करें तो हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे ये शहरी थे। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो बी के साथ चला जाएगा। देखो कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है तो ध्यान दीजिएगा, जब भी पूछा जाए कि हड़प्पा सभ्यता के जो निवासी थे वो कौन किस टाइप के थे, भाई शहरी थे, ग्रामीण थे, किस टाइप के थे, तो ये शहरी थे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता है इसके जो घर है वो किससे बनाए जाते थे। तो सिंधु घाटी के देखो आप कोई भी इमेज देखोगे ना खोल के नेट पे जाके, तो वहां पे सिंधु घाटी के जो जितने भी घर हैं वो सारे के सारे ईंटों से बनाए जाते थे, तो भी ईंटों से बने हुए हैं। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो हो जाएगा कि भाई ईंटों से, वो सिंधु घाटी सभ्यता के जो घर थे वो ईंटों से बनाए जाते थे, ठीक है। अगला देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नेक्स्ट हमने लिया है कि हड़प्पा वासी हैं वो किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे, यानी कि सबसे पहले जो उत्पादन किया हड़प्पा वासियों ने वो किस वस्तु का किया। तो ये मैंने बताया था आपको अभी ऊपर एक क्वेश्चन में कि कपास का सबसे पहले उत्पादन किया था। तो गाइस यहाँ पे हमारा आंसर है वो सी हमारा एकदम राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे जो क्वेश्चन लिया गया है वो हमने लिया है कि निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता है इसकी सबसे पहले खोज किसने की। देखो नॉर्मली क्वेश्चन इस, इस तरह से पूछा जाता है कि हड़प्पा सभ्यता है इसकी खोज किसके द्वारा की गई। तो गाइस हड़प्पा सभ्यता की मैं बात करूं तो इसकी जो खोज की गई वो की गई दयाराम साहनी के द्वारा की गई और कब की गई तो ये की गई 1921 में, ठीक है। अगला देखिए, अगला हमने यहाँ पे क्वेश्चन लिया है कि हड़प्पा के लोग हैं, हड़प्पा के लोगों का जो सामाजिक पद्धति है वो कैसी थी। तो हड़प्पा के लोगों की बात करें तो इनकी जो सामाजिक पद्धति है वो थी उचित समतावादी। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो ए हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अगला यहाँ पे क्वेश्चन लिया है कि जो सिंधु सिंधु की सभ्यता का जो काल है वो भाई क्या माना जाता है, मतलब या फिर यूं कहें कि सिंधु घाटी सभ्यता का काल हमें बताना है। तो सिंधु घाटी सभ्यता के काल की हम बात करें तो 2500 ईस्वी से लेकर और 1750 ईस्वी तक इसका काल रहा। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो ए हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए गाइस, नेक्स्ट जो हमने क्वेश्चन लिया है यहाँ पे वो लिया है कि हड़प्पा के जो हड़प्पा सभ्यता है इसकी जो खोज है ये किस वर्ष में हुई, तो ये मैंने बता ही दिया है कि 1921 में हुई और इसकी खोज किसने की, तो ये की दयाराम साहनी ने की। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे जो क्वेश्चन लिया है वो लिया है कि हड़प्पा के निवासी हैं वो किस खेल में रुचि रखते थे। तो हड़प्पा के निवासियों की बात करें तो ये शतरंज में रुचि रखते थे। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो सी हमारा एकदम सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। अगला देखिए, अगला यहाँ पे जो हमने क्वेश्चन लिया है वो लिया है कि सिंधु घाटी सभ्यता है ये कहाँ तक विस्तृत थी, यानी कि जो सिंधु घाटी सभ्यता ये कहाँ तक फैली हुई थी ये हमें बताना है। तो देखिए सिंधु घाटी सभ्यता की अगर मैं बात करूं तो ये फैली हुई थी पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, बलूचिस्तान और सिंधु, ठीक है, यहाँ तक ये फैली हुई थी। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो बी हमारा इस क्वेश्चन का एकदम राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे जो हमने क्वेश्चन लिया है वो लिया है कि मांडा है ये किस नदी पर स्थित है। तो गाइस मांडा की अगर हम बात करते हैं तो ये स्थित है चिनाब नदी है, इस पर स्थित है। तो यहाँ पे जब भी आपसे पूछा जाए मांडा किस नदी पर स्थित है तो आपका एक ही आंसर होगा चिनाब नदी पे, ठीक है। तो यहाँ पे ए है, ये हमारा एकदम राइट आंसर हो जाएगा। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक आपने अगर NAMDEV ACADEMY YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही घंटे के चिन्ह को दबा लीजिए, जिससे आपको हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स मिलती रहेंगी। और देखिए गाइस एक और चीज़ मैं कहना चाहूँगी कि देखिए इसी तरह से डेली डेली अपन क्या करेंगे, एक एक टॉपिक ले लेंगे और उसके जितने भी एमसीक्यू बनेंगे यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस बनेंगे वो सारे के सारे एक ही वीडियो में कवर करा दिए जाएंगे। इससे क्या होगा कि टॉपिक भी क्लियर हो जाएगा और पूरे क्वेश्चन है वो भी कंप्लीट हो जाएंगे। तो गाइस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you for watching this video.